ITTEHAD NEWS को देखने से पहले सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को, लाइक कीजिए और बेल आइकॉन पर क्लिक कीजिएगा। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ITTEHAD NEWS में आप सभी का खैर मकदम है। आज के अहम मौजू रहेंगे आखिर BELGAUM CORPORATION वार्डों के रिजर्वेशन का ऐलान, जल्द होंगे कॉरपोरेशन इंतखाबात। आखिर आवाम को परेशान कर वज़ीर दाखिला बेलगाम दौरे से क्या हासिल करना चाहते हैं? अरसे बाद आखिर BELGAUM CORPORATION चुनाव का रास्ता खुल ही गया। वैसे तो 2019 में ही चुनाव होने थे, पर साबिक कारपोरेटरों ने रिजर्वेशन के मद्देनजर अदालत में पिटीशन दाखिल की, जिससे कॉरपोरेशन चुनाव को मुलतवी किया गया था। लिहाजा कई सारे ख्वाहिशमंद और साबिक कारपोरेटरों में रिजर्वेशन की फहरिस्त कॉरपोरेशन बेलगाम की जानिब से मंजर आम पर लाने के बाद नया जोश पैवस्त होता दिखाई दे रहा है। कुछ लोग इसलिए भी मायूस हुए क्योंकि कुल अट्ठावन वार्डों में 27 वार्डों को खवातीन के लिए महफूज किया गया। रिजर्वेशन को 2018 के मुताबिक ही वार्डों का रिजर्वेशन कायम किया गया। काफी अरसे से मुलतवी कॉरपोरेशन चुनाव अब जल्द होंगे ऐसा कहा जा रहा है। रिजर्वेशन का ऐलान किया गया, लिहाजा एतराज दर्ज करने के लिए 14 दिन की मुदत भी दी गई है। इस बार का चुनाव भी थोड़ा अलग होने जा रहा है, क्योंकि इससे पहले कभी पार्टी के निशान पर कॉरपोरेशन चुनाव नहीं लड़े गए। पर 2021 BELGAUM CORPORATION चुनाव भाजपा, कांग्रेस, जनता दल, एमआईएम पार्टी के निशाने पर लड़े जाएंगे, जो इससे पहले कभी नहीं हुआ था। इससे पहले चुनाव की अर्जी आजाद उम्मीदवार के तौर पर दाखिल किए जाते थे। जीतने के बाद मराठी, कन्नड़, उर्दू के तौर पर तकसीम होती थी। फिर mayor, deputy mayor Marathi, Kannada, Urdu के तौर पर जिसकी तादाद ज्यादा होगी बन जाते थे। पर तमाम सियासी तस्वीर ही बदलती जा रही है, खासकर जब से भाजपा का तसल्लुत कायम होता जा रहा है। किसी तरह छोटे चुनावों को भी अहम मानकर मजहबी रंग देकर अक्सर तबके को अकलियतों से दूर करने की सियासत की जा रही है। वैसे अकलियतों में बजाय एहसास के बेहिसी ही दिखाई दे रही है। और वैसे भी जब से स्मार्ट सिटी के तहत तमाम तरक्कियाती कामों को अंजाम दिया जा रहा है, तो आखिर कारपोरेटर किस काम को अंजाम देंगे? क्योंकि स्मार्ट सिटी के कामों के लिए कमेटियां मुंतखब की जाती है, जिसमें आला अफसरान भी खुद शरीक रहते। पहले हर काम में कारपोरेटरों का दखल हुआ करता था, अब तो तमाम महकमाओं का निजीकरण ही हो रहा है। जाहिर है कारपोरेटर की अहमियत भी घटती जा रही है। जहां पार्टियों के निशान पर चुनाव लड़ने का फैसला भी इसी का हिस्सा कहा जा सकता है। मतलब पंचायत चुनाव से लेकर बैंक सोसाइटी तक के चुनाव में सियासी पार्टियों का दखल देखा जा रहा है, जिससे ये साफ होता जा रहा है कि अब गली मोहल्ले तक सियासी पार्टियों का तसल्लुत और दखल देखा जा रहा है। जाहिर है भाजपा भले ही अवाम के लिए कुछ करे या ना करे, पर सियासी पैंतरों में महारत हासिल हो चुकी है। कांग्रेस का दोबारा उभरना काफ़ी मुश्किल नज़र आ रहा है। जेडीएस का बेलगाम और अतराफ में वजूद न के बराबर है। एमआईएम सिर्फ़ मुस्लिम वोटरों को माइल कर सकती है, पर बेलगाम में पार्टी नहीं होने की बिना पर कितनी हिमायत हासिल होती है, ये अलग बात है। मराठी वोटों की तकसीम भी यकीनी है, क्योंकि एमईएस भाजपा अपने अपने उम्मीदवारों को जिताने की कोशिश ज़रूर करेंगे। सिर्फ़ पाँच मरतबा छोड़कर अक्सर एमईएस का ही मेयर बना हुआ है, क्योंकि शहर में मराठियों की तादाद काफ़ी ज़्यादा है। पर पिछले कुछ सालों से भाजपा की हिंदुत्ववादी विचारधारा की तरफ़ मराठी नौजवान माइल होता नज़र आ रहा है। पर इस चुनाव में हो सकता है कि शिवसेना अपने उम्मीदवार खड़े करे या फिर एमईएस को सपोर्ट कर सकती है। अगर वैसे देखा जाए तो फ़िलहाल भाजपा का मुकाबला कोई कर सकता है तो वो शिवसेना ही कर सकती है। लिहाजा मराठी लोगों की हिमायत शिवसेना को हासिल हो सकती है। उर्दू वार्डों का मामला भी अजीब है। यहाँ घर से एक कॉरपोरेटर बनने के ख्वाहिशमंद है। साबिक कॉरपोरेटर अपनी कुर्सी छोड़ने के लिए तैयार नहीं। वो अपने तरक्कियाती कामों की फहरिस्त गिनाते रहते हैं। नए उम्मीदवारों की फहरिस्त हर रोज तवील होती जा रही है। कांग्रेस का टिकट भी अक्सर उर्दू या कन्नड़ उम्मीदवारों को मिल सकता है, ऐसा सवाल भी किया जाए। क्या इस चुनाव में समिति को शिवसेना की हिमायत हासिल होगी? यह सवाल भी कुछ हद तक अहमियत रखता है। महाराष्ट्र के वज़ीर आला उद्धव ठाकरे ने बेलगाम मराठी लोगों में दिलचस्पी दिखाते हुए दो दिन पहले ही ट्वीट के ज़रिए बेलगाम मसले को मराठियों की अजमत का मसला बनाकर इसे एक नई दिशा देने की कोशिश की है। शिवसेना अब भाजपा से दो हाथ करने के मूड में है, जहाँ बेलगाम कॉरपोरेशन चुनाव में दखल देख सकते हैं, वही बंगाल में भी शिवसेना अपने उम्मीदवार उतार सकती है। एमआईएम को इस चुनाव में अगर बेलगाम कॉरपोरेशन के तौर पर देखा जाए तो भले कोई फ़ायदा न हो, मगर आने वाले चुनाव में कांग्रेस को ज़रूर नुकसान उठाना पड़ सकता। खैर, जो भी हो, एक बार बेलगाम कॉरपोरेशन चुनाव पर सरगर्मियाँ जारी होने वाली है। भाजपा का जोश कायम है। कल ही वज़ीर दाखिला अमित शाह की बेलगाम में आमद के बाद फ़ौरन दूसरे दिन वार्डों का रिजर्वेशन का ऐलान होना भी सियासी दखल की बात कही जा सकती है। बेलगाम पंचायत चुनाव में भाजपा की जीत हुई है। अब कारपोरेशन में भी भाजपा अपनी कामयाबी के परचम लहराना चाहती है। शायद कुछ अहम हिदायत बंद कमरों में गृह मंत्री ने दिए होंगे। अब तो तमाम महकमाओं में सियासी लीडरों का दखल देखा जा रहा है। कारपोरेशन लोकसभा चुनाव के मद्देनजर ही अमित शाह का दौरा होने की बात कही जा रही है। ये भी बात समझ से बाहर है कि कैसे अवामी नुमाइंदे हैं जिनकी आमद से अवाम को ही परेशान किया जाता है। यही वो लोग हैं जो कोरोना के मद्देनजर मखसूस लोगों के साथ शादी इजलास करने के मशवरे देते हैं, पर खुद लाखों के लोग जमा करते हैं। अमित शाह की आमद पर अवाम को पूरा दिन घरों में बैठना पड़ा। रास्तों को बंद करने की वजह से सड़क पर कारोबार करने वाले, छोटे तिजारत करने वाले या फिर सब्ज़ी फ्रूट बेचने वालों को बिना कमाई के ही घर लौट जाना पड़ा। इजलास में शरीक होने वालों को किराया और खंबा भी दिए जाने की बात कही जा रही है, पर उस दिन सड़क पर बैठकर कुछ ही रुपए कमाने वाले खाली हाथ लौट गए। करोड़ों का खर्च हुकूमत की तिजोरी से किया जाता है। पिछले आठ दिन से तैयारियाँ महज वज़ीर दाखिला की खुशामद के लिए की जा रही थी।
दिन भर सड़कें बंद, कारोबार बंद, मरीज अस्पताल तक नहीं पहुंच पाए। हलगा, मुतगा और दिगर छोटे देहातों से किसान अपनी सब्जी बेचकर गुजारा करता है, पर वजीर दाखिला की आमद ने उसके पेट को भूखा ही रखा। बड़े बड़े बयानात दिए जाते हैं। संगोली रायन्ना, रानी चन्नम्मा का जिक्र किया जाता है, पर गरीब मजदूर किसान सिर्फ तुम्हारी आमद से भूखा रहता है। इसका क्या एहसास इन्हें नहीं रहता? ऐसा सवाल भी अवाम में किया जा रहा है। कोरोना का डर सिर्फ अवाम को ही दिखाया जाता है। मास्क ना पहनने पर लाठियां भी भांजी जाती हैं, पर सियासी लीडरों के इजलास में ना तो आला पुलिस अफसर ना सेहत महकमा को इसका ख्याल रहता है। इन्हें ख्याल रहता है तो बस वजीर दाखिला खुश होकर दिल्ली लौटे। लाखों करोड़ों खर्च कर अवाम को परेशान कर किसान मजदूर की रोजी रोटी को छीन कर कोविड में लाखों लोगों को जमा कर आखिर वजीर दाखिला क्या हासिल करना चाहते हैं? ऐसा सवाल भी आवाम की जानिब से पूछा जा रहा है। क्या कारपोरेशन और लोकसभा चुनाव के माहौल को बनाने के लिए ही अमित शाह का बेलगाम दौरा था? ये भी सवाल अहम हो सकता है। खबरों का सिलसिला यूं ही चलता रहेगा, देखते रहिए ITTEHAD NEWS। शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़।